पिछली वीडियो के अंदर हमने सीखा था कि जो भी हमने हाथ से नोट्स लिखे हैं उसको हम अपने कंप्यूटर या फिर लैपटॉप से कैसे जो है टेक्स्ट में कन्वर्ट कर सकते हैं, कैसे जो है ms word में कन्वर्ट कर सकते हैं। अगर आपने वो वीडियो नहीं देखा है तो ऊपर आई बटन में लिंक मिल जाएगा या फिर जो है नीचे वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में भी लिंक मिल जाएगा। आप उस वीडियो को इस वीडियो को देखने के बाद ज़रूर देख लीजिएगा। बात करें इस वीडियो की तो इस वीडियो के अंदर मैं आपको सिखाने वाला हूँ कि आप हाथ से लिखे नोट्स को अपने mobile फ़ोन से, जी हाँ, जो आप mobile फ़ोन में ये वीडियो देख रहे हो इसी mobile फ़ोन से अगर आपने कोई हाथ से नोट्स लिखा है उसको आप जो है ms word में कन्वर्ट करना चाहते हो, टेक्स्ट में कन्वर्ट करना चाहते हो, जो जो शब्द आपने लिखे होंगे वो पूरा का पूरा ऑटोमेटिक जो है टेक्स्ट में कन्वर्ट हो जाएगा। तो अगर आप ये सीखना चाहते हो कि हाथ से लिखे नोट्स को mobile फ़ोन से कैसे जो है सीधा ms word में या फिर कहें टेक्स्ट में कन्वर्ट कर सकते हैं, तो ये वीडियो आपके लिए है। आप इस वीडियो को पूरा देखिएगा। आपको टाइपिंग करने की कोई भी ज़रूरत नहीं है, बस जो चीज़ें मैं आपको इस वीडियो के अंदर बता रहा हूँ इस तरीके को आप अच्छे तरीके से सीख जाइए। आप आसानी से जो है हाथ से लिखे नोट्स को ms word में या फिर कहें टेक्स्ट में कन्वर्ट कर सकते हो। हेलो दोस्तों, मेरा नाम है गुलाब और आप देख रहे हैं Gulab Guru computer smart class. Video पसंद आएगा तो LIKE, SHARE और SUBSCRIBE तो आप ज़रूर करिएगा। चलिए वीडियो शुरू करते हैं।
तो दोस्तों सबसे पहले तो आपको जो है अपनी वो नोटबुक ले लेनी है जिसके अंदर आपने नोट्स बनाए हैं। जैसे कि मैंने यहाँ पर जो है एक नोटबुक ले लिया है और इसके अंदर मैंने जो है हिंदी के नोट्स बनाए हैं और इसी नोट्स को मैं आप सभी लोगों को mobile फ़ोन का इस्तेमाल करके डिजिटल रूप में ms word में कहें या फिर कहें टेक्स्ट में कन्वर्ट करके दिखाने वाला हूँ। जितने भी शब्द इसके अंदर लिखे गए हैं, जितने भी पैराग्राफ लिखे गए हैं, वो बिना टाइप किए ही मेरे फ़ोन में जो है डिजिटल फॉर्म में कन्वर्ट हो जाएंगे, टेक्स्ट में कन्वर्ट हो जाएंगे और हम जो है उसे कहीं पर भी इस्तेमाल कर, कर सकते हैं, चाहे ms word में इस्तेमाल करना हो, चाहे व्हाट्सएप पर या फिर कहीं पर भी इस्तेमाल करना हो, आप आराम से इस्तेमाल कर सकते हो। तो यहाँ पर मैंने जो है उसे ओपन कर लिया है। अब आपको क्या काम करना है, अपने mobile फ़ोन को ओपन करना है। mobile फ़ोन को ओपन करने के बाद सबसे पहले तो आपको चले जाना है प्ले स्टोर पर और प्ले स्टोर पर एक एप्लीकेशन है गूगल ट्रांसलेट करके, आपको वही लिखना है गूगल ट्रांसलेट। जैसे ही आप लिखोगे गूगल ट्रांसलेट करके ये एप्लीकेशन है, ये एप्लीकेशन आ जाएगी। वैसे आप सभी की आसानी के लिए मैं इसका लिंक जो है वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में या फिर कहें टेलीग्राम चैनल पर भी दे दूंगा, आप आसानी से जो है वहां पर से क्लिक करके इसको डाउनलोड कर सकते हो। इसी एप्लीकेशन को आपको डाउनलोड करना है, इतना ध्यान देना है। अब डाउनलोड और इंस्टॉल करने के बाद अब आपको यहाँ पर एक ओपन का ऑप्शन मिलेगा, आपको जो है ओपन पर क्लिक कर देना है। जैसे ही आप ओपन पर क्लिक कर दोगे तो इसके बाद आपके सामने जो इस एप्लीकेशन का मेन इंटरफेस आता है कुछ इस तरीके से आता है। यहाँ पर जो है आपको लैंग्वेज सेलेक्ट करने का ऑप्शन मिल रहा है। मैं थोड़ा सा इसको जो है जूम कर देता हूँ ताकि चीज़ें आपको क्लियर पूरा दिखाई दे। यहाँ पर देखिए मैंने हिंदी रखा है और यहाँ पर इंग्लिश रखा है। वैसे इस लैंग्वेज से उतना फर्क नहीं पड़ने वाला है, बस जो मैंने रखा है वही आपको भी रख लेना है। यहाँ पर हिंदी और यहाँ पर क्लिक करोगे तो इस तरीके से लैंग्वेज आ जाएगी और नीचे की साइड में इंग्लिश वाले पे जाने के बाद जैसे मैं ई पर जैसे ही जाऊँगा इंग्लिश आ जाएगा, आप इसे सेलेक्ट कर लीजिए। इसी तरीके से यहाँ पर भी सेलेक्ट करना होता है, ठीक है। तो दोनों जगह आपको जो है ये लैंग्वेज इस तरीके से सेलेक्ट कर लेनी है। इसके बाद आपको यहाँ पर एक ऑप्शन दिखाई देगा कैमरे का, आप ये देख सकते हो, आपको इस कैमरे पर क्लिक कर देना है। जैसे ही आप कैमरे पर क्लिक कर दोगे आपके mobile फ़ोन का बैक कैमरा जो है चालू हो जाएगा। अब यहाँ पर आपको क्या काम करना है, जो भी आपका नोट्स है उसकी फ़ोटो को खींचना है, यानी फ़ोटो क्लिक करना है। तो जैसे कि मैं जो है ये वाला जो मेरा पेज है इसी पेज का जो है मैं इसके अंदर जो टेक्स्ट लिखा हुआ है इसका मैं जो है डिजिटल फॉर्म में कन्वर्ट करना चाहता हूँ, उसको टेक्स्ट में जो है mobile फ़ोन में सीधा सीधा टाइप करवाना चाहता हूँ, ठीक है। तो इसके लिए मैं क्या काम करूँगा, इसका एक फुल फ़ोटो ले लूँगा। फुल फोटो आपको जो है इस तरीके से क्लिक कर लेनी है। तो यहाँ पर मैं जो है कुछ इस तरीके से क्लिक करके जो ये जो फ़ोटो क्लिक करने वाला ऑप्शन था उस पर आपको क्लिक कर देना है, ठीक है। दोबारा से मैं आपको दिखा देता हूँ, बस आपको इसी पर क्लिक करना है। ये जो दिया है ना इसी पर क्लिक कर दोगे फ़ोटो ऑटोमेटिक खिंचा जाएगी। तो यहाँ पर मैं इस तरीके से कर रहा हूँ तो थोड़ा सा छिप जा रहा है, जिसकी वजह से जो है आपको हो सकता हो दिखाई ना दे रहा हो। तो यहाँ पर मैंने जो है पूरा पेज स्कैन कर लिया है। इसके बाद जो है आपको इसकी एक फ़ोटो क्लिक कर लेनी है। फ़ोटो क्लिक करते ही आप देखोगे आपके जो टेक्स्ट है ना वो इंग्लिश में कन्वर्ट हो जाएंगे। इंग्लिश में कन्वर्ट क्यों हुए हैं? क्योंकि हमने हिंदी और इंग्लिश सेलेक्ट किया है, हिंदी में हमने लिखा है, इंग्लिश में कन्वर्ट हो गए हैं। लेकिन हमने तो ये नोट्स जो है हिंदी में ही बनाया था, तो हमें हिंदी में ही चाहिए। तो इस कंडीशन में हमें क्या काम करना है, ये जो एरो दिखाई दे रहा है ना, एरो पर बस क्लिक कर देना है। क्लिक करते ही यहाँ पर जो है आपको एक ऑप्शन दिखाई देगा शो ओरिजिनल टेक्स्ट। आप ये देख सकते हो शो ओरिजिनल टेक्स्ट लिखा हुआ ना, बस आपको जो है इसको ऑन कर देना है। ऑन करते ही आप देखोगे यहाँ पर जो है आपका पूरा पूरा हिंदी साफ साफ दिखाई दे रहा है। जो भी आपने इसके अंदर नोट्स के अंदर लिखा होगा वो सब यहाँ पर जो है स्कैन होकर के आ जाएगा। अब आपको नीचे दो तीन ऑप्शन को समझना होगा। देखिए सेंड टू ट्रांसलेट, इसके बाद जो है सिलेक्ट ऑल। आप चाहो तो इसी तरीके से सीधा सीधा सिलेक्ट ऑल करके कहीं पर पेस्ट करोगे तो बिल्कुल हिंदी में ही पेस्ट होगा। इसके बाद आप चाहो तो यहाँ पर सुन भी सकते हो ये क्या लिखा हुआ है, चीज़ें सब सुनाएगा। डाउनलोड भी कर सकते हो हिंदी में, लेकिन हमें तो यहाँ पर सेंड टू ट्रांसलेट पर क्लिक करना है। जैसे ही हम सेंड टू ट्रांसलेट पर क्लिक करेंगे तो देखोगे जो इसके अंदर लिखा हुआ था ना वो सेम यहाँ पर जो है बिल्कुल हिंदी में लिखा लिखाया हमको मिल चुका है। आप ये देख सकते हो पूरा नोट्स ये जो मैंने स्कैन किया था पूरा पेज यहाँ पर जो है साफ साफ लिखा हुआ मिल गया है। मैं थोड़ा सा नीचे वाला भी जूम कर देता हूँ, आप नीचे वाले को भी मिलाइए और इसको भी मिलाइए। जितनी अच्छी आपकी हैंडराइटिंग होगी ना, वैसे मेरी हैंडराइटिंग उतनी अच्छी नहीं है, जिसकी वजह से थोड़ी बहुत इसके अंदर मिस्टेक हो सकती है। मैं ये नहीं कर रहा हूँ कि बिल्कुल प्रॉपर हंड्रेड परसेंट आपको ये बिल्कुल सही तरीके से लिख करके देगा, अगर आपकी हैंडराइटिंग अच्छी है, आपने शब्दों को साफ-साफ लिखा है ना, तो 99% जो है आपको पूरा का पूरा कॉपी करके ये दे देता है, यानी जो आपने इसके अंदर लिखा है सेम वही चीज़ इसके अंदर भी आपको मिल जाएगी। अब मान लीजिए इसके अंदर कोई करेक्शन करना हो, कोई चीज़ सुधार करनी हो तो कैसे करोगे? जैसे कि आप देखोगे यहाँ पर जो है पैंतालीस सौ इक्यानवे लिखा है, लेकिन यहाँ पंचानवे आ गया है। तो इसको करेक्शन करना हो तो कैसे करोगे? करेक्शन करने के लिए आपको जो है बस इस पर एक बार क्लिक कर देना है। क्लिक करते ही यहाँ पर देखिए एक पेंसिल का आइकन बन जाएगा, आप इस पर क्लिक कर दीजिए। क्लिक करने के बाद जहाँ पर भी करेक्शन करना है, मैं मान लीजिए इसको यहाँ पर जो है नौ की जगह पर चार लिखना चाहता हूँ, तो यहाँ पर क्लिक करने के बाद ये जो कीबोर्ड दिखाई दे रहा है इस पर क्लिक करिए, कीबोर्ड आ जाएगा नीचे की साइड में, इसको जो है डिलीट करिए। और आपको mobile फ़ोन का कीबोर्ड तो पता ही है कैसे यूज़ करना है, आप आराम से इसको जो है यूज़ कर लीजिए। फिर कहीं पर भी क्लिक कर दीजिए, आराम से जो है ये आपका एडिट हो जाएगा, देख सकते हो, ठीक है, ये एडिट हो जाएगा इस तरीके से। कुछ भी चीज़ें थोड़ी बहुत अगर गलती हो गई है तो आप आराम से सही कर लीजिए। वैसे 99% ये जो है अच्छे तरीके से काम करता है। इसके बाद जो है अब आपको यहाँ से इसे कॉपी कर लेना है। ये देखिए कॉपी का एक बटन आपको दिखाई देगा, मैं फिर से जो है थोड़ा सा जूम कर देता हूँ उस पर। ये देखिए कॉपी का यहाँ पर जो है आपको एक बटन दिखाई देगा, आपको कॉपी पर क्लिक करना है। ये जो पूरा पूरा टेक्स्ट हमने जो है कन्वर्ट किया है नोट्स से, वो जो है कॉपी हो चुका है। अब हमें क्या काम करना है, अगर आप ms word में इसको पेस्ट करना चाहो तो उसमें भी कर सकते हो, या फिर जो है कोई दूसरी एप्लीकेशन में भी पेस्ट करना चाहो तो उसमें भी कर सकते हो। मैं आपको एक और एप्लीकेशन बता देता हूं जो कि गूगल का ही है, google docs के नाम से है, जिसके अंदर हम जो है कोई भी नोट्स वगैरह को आराम से सेव करके रख सकते हैं फ्यूचर के लिए, ठीक है। गूगल का एप्लीकेशन है, बहुत ही कमाल का एप्लीकेशन है, मैं इसे बहुत ही समय से यूज़ करता हूँ। तो google docs एप्लीकेशन को भी अपने फ़ोन में आप इंस्टॉल कर सकते हो। इंस्टॉल करने के बाद आपको जो है इसे ओपन पर क्लिक करना है। ओपन पर क्लिक करने के बाद जो है कुछ इस तरीके से आपको इंटरफेस दिखाई देता है। अगर आपने पहले से इसके अंदर डॉक्यूमेंट सेव किए होंगे तो ये सारे दिखाई देंगे, वरना आपको जो है प्लस पर क्लिक करना है। प्लस पर क्लिक करने के बाद यहाँ पर जो है न्यू डॉक्यूमेंट पर क्लिक करना है। इस तरीके से एक नया डॉक्यूमेंट बनाने का ऑप्शन मिल जाएगा। आपको क्या काम करना है, अब आपने जो कॉपी किया था इसके अंदर पेस्ट कर देना है। इसके अंदर दबा के रख रखना है इस तरीके से क्लिक करके यहाँ पर पेस्ट का ऑप्शन मिल जाएगा, पेस्ट पर क्लिक कर दीजिए। जो भी चीज़ें हमने जो है वहाँ से कॉपी की थी इसके अंदर से वो डिजिटल फॉर्म में टेक्स्ट में कन्वर्ट होकर के यहाँ पर आ चुकी है और आप यहाँ से जो है इसको सेव करके भी रख सकते हो। इसके अलावा आप चाहो तो व्हाट्सएप पर भी अपने दोस्तों के साथ इस नोट्स को जो है शेयर कर सकते हो। बस आपको जो है अपने दोस्त का नंबर डायल करना है और यहाँ पर जो है सेलेक्ट करके जिस तरीके से हम लोग पेस्ट करते हैं, पेस्ट करने के बाद भेज देना है। इस तरीके से देखिए ये नोट्स जो है चला जाएगा पूरा अच्छा तरीके से। इसके अलावा आप चाहो तो प्ले स्टोर से ms word की एक एप्लीकेशन है, उसको भी यूज़ करके उसके अंदर भी इस टेक्स्ट को पेस्ट कर सकते हो। तो जैसे कि मैं आपको वर्ड की एप्लीकेशन भी दिखा देता हूँ। वर्ड आपको लिखना है, वर्ड आ जाएगा। ये जो देख सकते हो आप एप्लीकेशन आ गई है, इसको भी आप चाहो तो अपने फ़ोन में इंस्टॉल कर सकते हो। इंस्टॉल करने के बाद आपको इसे ओपन करना होता है और यहाँ पर जो है अकाउंट बनाने के लिए बोलेगा तो इसकी फॉर now पर हम क्लिक कर देंगे और यहाँ पर जो है प्लस पर क्लिक करके एक नया डॉक्यूमेंट ब्लैंक यहाँ से ले लेंगे और ब्लैंक लेने के बाद जो है इसके अंदर भी हम लोग पेस्ट करके इसको यूज़ कर सकते हैं। फिलहाल ms word में अभी के टाइम में जो है अगर आप ब्लैंक डॉक्यूमेंट पर क्लिक करोगे, जैसे कि मैं आपको करके दिखा देता हूँ ब्लैंक डॉक्यूमेंट पे, तो यहाँ पर जो है साइन अप करने के लिए बोल रहा है, यानी अकाउंट बनाने के लिए बोल रहा है। तो मैंने अभी जो है इसका अकाउंट नहीं बनाया है। अगर आपने बनाया होगा तो यहाँ पर जो इस तरीके से ऑप्शन नहीं आएगा, ब्लैंक डॉक्यूमेंट का आएगा, आप उसके अंदर पेस्ट करके ms word में भी यूज़ कर सकते हो, ठीक है। तो दोस्तों बस यहाँ पर आपको एक बात का ध्यान देना है कि गूगल ट्रांसलेट एप्लीकेशन को आपको अच्छे तरीके से यूज़ करना सीख लेना है कि कौन सी यहाँ पर कौन-कौन सी लैंग्वेज रखनी है। और फ़ोटो को क्लिक करने के बाद, जैसे कि मैं आपको दोबारा से दिखा देता हूँ, इतना ही क्लिक करके हम लोग देख लेते हैं। एग्जाम्पल के लिए क्लिक कर लेता हूँ मैं फ़ोटो, और क्लिक करने के बाद जो है यहाँ पर आप ये बिल्कुल भी ना भूलें, ओरिजिनल टेक्स्ट वाला जो ऑप्शन है इस पर क्लिक करने से ही आप अगर हिंदी में लिखे रहोगे तो हिंदी में आएगा और इंग्लिश में लिखे रहोगे तो इंग्लिश में आएगा। इसके बाद जो है सेंड टू ट्रांसलेट होम पर क्लिक करके आप जो है सीधा सीधा इसको हिंदी में कन्वर्ट करके कहीं पर भी यूज़ कर सकते हो। तो गूगल ट्रांसलेट एप्लीकेशन को अगर आपने अच्छे तरीके से यूज़ करना सीख लिया तो आप अपने mobile फ़ोन से ही हिंदी में लिखे नोट्स को या फिर इंग्लिश में लिखे नोट्स को आसानी से जो है टेक्स्ट में कन्वर्ट कर सकते हो, ms word में ले जा सकते हो, व्हाट्सएप पर भेज सकते हो, जहां मर्जी चाहे वहां पर आप जो है आसानी से सेव कर सकते हो। फिलहाल दोस्तों इस वीडियो के अंदर बस इतना ही। अगर आपको ये वीडियो पसंद आया है तो इस वीडियो को आप जरूर लाइक करिए, साथ में आप अपने दोस्तों के साथ भी इस वीडियो को शेयर कर दीजिएगा ताकि उनका भी फायदा हो सके। और चैनल पर अगर पहली बार हो, अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हो तो सब्सक्राइब कर लो यार, सब्सक्राइब करना बिल्कुल फ्री होता है। मिलेंगे फिर एक नई वीडियो में एक नई जानकारी के साथ, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।